हेलो एवरीवन, मैं Priyanka Choudhary और आज की इस वीडियो मॉड्यूल में हम पढ़ने वाले हैं ऐसे संधि विच्छेद जिसमें आपको हमेशा डाउट रहता है कि आखिर इन उदाहरणों में कौन सी संधि है और कैसे इनका संधि विच्छेद हुआ। और आपके एग्जाम में हमेशा एक क्वेश्चन इस संधि का पूछा भी जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, अब डाउट्स को करो बाय बाय, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके doubts by step to step दूर करने वाली हूं। तो देखिए, णमुडागम व्यंजन संधि क्या होता है बेटा? इसमें पूर्व पद के अंत में ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं बेटा? ए, ई, उ, री, री के बाद यदि णम, णम क्या है बेटा? एक प्रत्याहार है जिसमें कि तीन वर्ण होते हैं। कौन कौन से? ण, ण, न। इनमें से कोई व्यंजन हो और उत्तर पद के आदि में कोई स्वर आए तो णम अर्थात ण, ण, न का द्वित्व हो जाता है, या हम कहें कि एक और णम अर्थात ण, ण, न का आगम हो जाता है। जो हमारी णमुडागम व्यंजन संधि है उसमें क्या होता है बेटा? देखो, जब हम संधि विच्छेद करते हैं तो हमारे पास दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है पूर्व पद और एक होता है उत्तर पद। तो जो पूर्व पद होता है, जो पूर्व पद होता है उस पूर्व पद में हमें क्या मिलेगा? अंत में, पूर्व पद के अंत में हमें कौन से व्यंजन मिलेंगे? ण, ण, न। और इनसे पहले यदि कोई ह्रस्व स्वर मिले अर्थात ए, ई, उ, री और री मिले, ठीक है, पूर्व पद में तो न, इन तीनों में से कोई एक वर्ण हो और उससे पहले कोई ह्रस्व स्वर हो, और उत्तर पद के आदि में अर्थात जो बाद वाला पद होता है उसके आदि अर्थात प्रारंभ में कोई स्वर आए तो जो हमारे ये ण, ड़ और न होंगे इनका क्या हो जाएगा? द्वित्व हो जाएगा, अर्थात इनके जैसा एक और आ जाएगा। ठीक है, जैसे कि देखो, अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इस चीज को। जैसे यहाँ लिखा हुआ है तस्मिन प्लस एव, देखो यहाँ ये पूर्व पद हो गया, ये हमारा उत्तर पद हो गया। ठीक है, पूर्व पद में क्या है? लास्ट में न है, और उत्तर पद के आदि में अर्थात उत्तर पद के प्रारंभ में क्या है? ए। ए क्या है बेटा? एक स्वर है। ये दो चीज क्लियर हो गई। अब क्या कहा था कि इस न से पहले जो हमारे तीन वर्ण थे अण, ण और न, इनसे पहले यदि कोई ह्रस्व स्वर मिले। अब देखो ये मैं तो है यहाँ पर, ये मैं है यहाँ पर, लेकिन इस मैं में क्या है? छोटी ई है, छोटी ई है, ह्रस्व स्वर है, इसलिए इस न का क्या हो जाएगा? द्वित्व हो जाएगा, अर्थात एक न तो ये है ही, एक न और आ जाएगा, ये आधा है तो एक आधा और आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ क्या बचा बेटा, देखो तस्मी, ठीक है, प्लस में ये न जो द्वित्व हुए हैं हमारे, ठीक है ना, प्लस में एव। एव हमने यहाँ पूरा क्यों लिखा है, क्योंकि ए हमने यहाँ पर यूज नहीं किया है, तो ए भी लिखा है और हमने यहाँ पर व भी लिखा है। अब देखो मिलाओ इनको, ते स्मी, अब आधा न, ठीक है, इस आधे न के बाद भी न व्यंजन, इसलिए ये अनकंप्लीट ही रहेगा, आधा ही रहेगा, लेकिन इस हाफ व्यंजन के बाद ए क्या है, स्वर है, तो ये स्वर इसमें न में चला जाएगा। अब ये ए है तो न का क्या हो जाएगा, न में ए गया तो ने और व का व, क्या बन गया, तस्मिन्नेव। क्लियर, ठीक है। अब हमारा सेकंड एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है कुर्वन प्लस आस्ते, यहाँ न है लास्ट में, पूर्व पद के अंत में न है और उत्तर पद के आदि में आ है। अब इस न से पहले व में कौन सा स्वर है बेटा, ए स्वर है, व में कौन सा स्वर है, ए। अब यहाँ आपको जो रे दिख रहा है, आप ये मत सोचना कि इसमें तो आधा रे है। बेटा मैं आपको बता दूं कि ये ऐसे है, कु रे प्लस में व, ठीक है ना, कु रे प्लस में व, तो व में तो कौन सा स्वर है, ए है, रे तो आधा है इसलिए सामने वाले व्यंजन के ऊपर चला गया। तो इस न का क्या हो जाएगा बेटा, एक न और आगम हो जाएगा, द्वित्व हो जाएगा। यहां क्या बचा, कुर्व प्लस में द्वित्व जो न है वो प्लस में आस्ते, प्लस में आस्ते। अब इनको मिला दो, कुर्व, ये न आधा ही रहेगा, ये आधा है लेकिन इसके सामने क्या है, स्वर है, तो न में आ जाएगा, ना बन जाएगा और ये हो जाएगा कुर्वन्नास्ते। क्लियर। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो बेटा हमारा, गच्छन प्लस अस्ति, वो ही इधर न है, सामने क्या है, ए स्वर है। अब इस न से पहले छह है, लेकिन छह में कौन सा स्वर है बेटा, ए स्वर है। वही हो गया कि न से पहले हमें कोई ह्रस्व स्वर मिले, ए मिल गया, और न के बाद हमें क्या मिले, कोई भी स्वर मिले, तो इधर भी हमें ए स्वर मिल गया, तो इस न का क्या हो जाएगा, द्वित्व हो जाएगा, मतलब ये दो आधे आधे न हो जाएंगे। तो देखो अब क्या हो जाएगा यहां पर, गच्छ प्लस में द्वित्व न और प्लस में अस्ति। क्लियर, गच्छ वही जो मैं आपको अभी दो एग्जाम्पल में मैंने समझाया है, ये न आधा ही रहेगा क्योंकि इसके बाद क्या है, व्यंजन है, लेकिन इस न के बाद स्वर है, इसलिए ये न पूरा हो जाएगा और बन जाएगा गच्छनस्ति। क्लियर? यहां देखो बेटा, ये है त्रियंग प्लस अत्र, ग के बाद क्या है, ए है। अब वही जैसे हमने इसमें कुर्वन वाले में किया था ना, यहाँ रे आपको मैंने बता दिया था कि ये रे वैसे पहले है ना कि वह के बाद, तो ऐसे ही यहाँ जो ये रे दिख रहा है आपको, ये एस, ये से पहले है, ये में तो कौन सा स्वर है बेटा, ए स्वर है, इसलिए इस ग का क्या हो जाएगा, द्वित्व, ये आधा है तो एक और आधा हो जाएगा। ठीक है, यहाँ क्या आएगा बेटा, त्रिय प्लस में द्वित्व ग प्लस में अत्र। ठीक है, आप देखो त्रिय का त्रिय, ये हाफ ही रहेगा। ठीक है, ये इसके बाद क्या है, ए है, तो ये क्या हो जाएगा पूरा, और ये बन जाएगा त्रियंगत्र। ठीक है, नेक्स्ट है बेटा हमारा सुगण प्लस ईश है, ण है सामने ई, स्वर है। अब ण से पहले ग व्यंजन है, लेकिन इसमें स्वर कौन सा है, ए है, इसलिए इस ण का क्या हो जाएगा, द्वित्व हो जाएगा। ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं हम। यहां देखो सुग प्लस में द्वित्व ण प्लस में ईश है। ठीक है, सु का सु, ग का ग, ये हाफ है, ये हाफ ही रहेगा क्योंकि इसके बाद भी क्या है, व्यंजन ही है। इस हाफ के बाद, इस हाफ व्यंजन के बाद क्या है, बड़ी ई स्वर है, इसलिए णी का क्या हो जाएगा, बड़ी नी और श का श, क्या बन जाएगा, शुगर्णीश है। तो बेटा ये थे आपके ऐसे डाउट जो हमेशा आपको कंफ्यूज करते हैं कि आखिर इसमें ये जो न है, ण है, ड़ है, वो उनका द्वित्व कहां से हुआ है। तो I hope अब ये वीडियो देखने के बाद आपको क्लियर हो गया हो। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहने के लिए सबसे पहले thank you, और यदि आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जल्दी से लाइक कीजिए, और चैनल से अभी यदि आप दूर हैं तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.